सबी को नमस्कार मैं मुझस मिनी दार्या सूशल साइज टीचर के विडोग्रा लाइन्स मेरट जो उत्तर प्रदेश में है उसमें कारे रहत हूँ आर्टिकल्स लिखता हूँ मेरा शौक है और विभन पत्रिकाओं में मैंने अपने आर्टिकल्स लिखे हैं सबसे पहला मेरा जो आर्टिकल है वो सुभे उठने के महत्र के बारे में है जो बच्चों को यह बताता है कि गया हुआ समय वापस नहीं आएगा तो इसलिए जो जागेगा सो पाएगा जो सोएगा सो खोएगा यदि अपने जीवन में सफल होना चाहते हैं तो सुभे जल्दी उठें आलस सिक अत्याग करें तभी हम अपने निश्चित उद्देश की प्राप्ति कर सकते हैं फिर मेरा एक संस्मरण या कहिए कि मेरी अविस्मरणीय यात्रा जो गुआ की है ये बियसेनल की पत्रिका मैं चपा था मैं बच्चों को निरन्तर HIV AIDS के प्रति जागरुक करने की कोशिश करती हूं हमें पता हो कि यह कैसे फैलता है इसके फैलने के क्या कारण है कैसे हम इसको रोक सकते हैं इसके क्या मित्स हैं उनके बारे में लोगों को और बच्चों को aware कर आती हूं एक और मेरी अविस्मर्णिय यात्रा जो पितोरगड के भुवनेश्वर की है, पाताल भुवनेश्वर के नाम से जिसे जाना जाता है, ये एक रहस्यमई गुफा है, तो अपनी इस यात्रा के द्वारा मैंने लोगों को इस रहस्यमई गुफा के भी दर्शन साक्षात करवा दिया है, मौलाना अबुलकलामाजा जो फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर भी थे, उनके बारे में भी मैंने बच्चों को बताने की कोशिश की है, केवल लिखना ही मेरा शौक नहीं है, गरीब बच्चों को, छोटे और प्यारे बच्चों के साथ कुछ समय बिताना, कुछ बच्चन बिताना बहुत पसंद आता है, जो मौदी जी के मन की बात में भी दिखाया गया था, थेंक यू सो मच पर वाचिंग में, वोप यू लाइक इट, थेंक यू.